Hello friends, welcome to life at AMU. इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ज़रूरी चीज़ लाया हूं कि एज लिमिट क्या होती है कोर्सेज़ के लिए, AMU में एडमिशन के लिए। अगर आप AMU में अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी एज लिमिट क्या होगी। सबसे पहले एज लिमिट जानने से पहले उसके कुछ रूल्स जान लेते हैं जो अप्लाई होंगे। तो सबसे पहला रूल यही है कि आपका टेबल वन में दे रखा है, टेबल वन में अभी दिखा दूंगा, उसमें सभी एज दे रखी है। तो उसमें आपका बता रखा है ये एज मतलब यूनिवर्सिटी में एडमिशन के पर्पज़ से ही है। तो सेकंड पॉइंट है आपका candidate shall be applicable to apply for admission to only those, मतलब इस पॉइंट में बताया है आपको अगर जैसे आपकी एज ट्वेंटी मांगी है तो ट्वेंटी से ज़्यादा पे आपका नहीं एडमिशन होगा, आप अप्लाई करेंगे तो आपका एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा। और थर्ड पॉइंट में बताया क्या है, थर्ड पॉइंट में आपका बताया है कि फर्स्ट जुलाई मतलब आपका जैसे एडमिशन हो रहा है दो हज़ार बीस के एडमिशन, तो फर्स्ट जुलाई तक आपकी एज वो होनी चाहिए। जैसे बीस ईयर बीस साल मांगी है तो फर्स्ट जुलाई तक होना चाहिए। शायद इसमें थोड़ा रिलैक्सेशन दिया जाएगा इस बार, क्योंकि एक्सटेंड हो गई है डेट बहुत ज़्यादा एडमिशन की, तो आपकी उसका एडमिशन के अकॉर्डिंग ही हो जाएगा जब आपके एडमिशन होंगे उसके आसपास के। तो अगर आपके फर्स्ट जुलाई से अभी निकली है डेट तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और फोर्थ पॉइंट है आपका कि ये आपका जो बताया गया है ये आपका मतलब मिनिमम और मैक्सिमम एज बताई गई है, ये आपके पर्टिकुलर कोर्सेज के लिए है, ठीक है। और आपका जो फॉरेन नेशनल्स के हैं या एम्प्लॉय ऑफ the university, मतलब जो यूनिवर्सिटी में काम करते हैं एम्प्लॉय, उनके बच्चे वगैरह पढ़ने के लिए अप्लाई करते हैं, उनके लिए एप्लीकेबल नहीं करती मैक्सिमम एज लिमिट, ठीक है। और जो मदरसा बोर्ड से पास आउट हुए होते हैं, मतलब अगर मदरसा बोर्ड से पढ़कर आप एडमिशन ले रहे हैं AMU में, किसी भी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, उनके लिए तीन साल का रिलैक्शन होता है, रिलैक्सेशन होता है। वो क्यों होता है? वो क्योंकि मदरसा बोर्ड वालों की एज ज़्यादा हो जाती है, वो पढ़ के आते हैं क्योंकि हाफिज़ कुरान वगैरह होते हैं तो उनकी एज ज़्यादा हो जाती है, तो उन्हें तीन साल का रिलैक्सेशन मिलता है। तो अब मैं एज बता देता हूँ सब में, सभी कोर्सेज में क्या क्या ज़रूरत है। तो उसके लिए आप पहले वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना, आपको इन्फॉर्मेशन लाया हूँ, बहुत स्टूडेंट्स पूछ रहे थे ये सब, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, और भी इन्फॉर्मेशन देता रहता हूँ। चलिए मैं आपको एज बता देता हूँ। सीनियर सेकेंडरी स्कूल मतलब जो प्लस टू होता है, आप इलेवंथ के लिए अप्लाई करते हैं, उसमें आपकी मैक्सिमम नाइनटीन ईयर्स चल सकती है। और आपका जो डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग है उसमें आप ट्वेंटी वन ईयर्स तक कर सकते हैं। और ग्रेजुएट कोर्सेज या other advance diploma, diploma certificate course आप जो आपका सीनियर सेकेंडरी स्कूल के बाद करते हैं या सीनियर सेकेंडरी स्कूल तक करते हैं, उसकी एज है ट्वेंटी फोर ईयर्स। पोस्ट ग्रेजुएट या other courses where the qualification exam is graduation, ठीक है।
जहाँ पर आप पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर कोई ग्रेजुएशन के बाद कोई कोर्स कर रहे हैं तो उसकी एज आपका मैक्सिमम एज 27 इयर्स, ये मैं मैक्सिमम एज बता रहा हूँ, ठीक है। इससे ऊपर होगी तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, अप्लाई कर देंगे लेकिन एडमिशन कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अप्लाई करने का, टेस्ट क्लियर करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। पोस्ट ग्रेजुएशन या अदर कोर्सेज जहाँ पर आपका ग्रेजुएशन होता है, मतलब ग्रेजुएशन ज़रूरी होता है या एक साल का, ठीक है, वहाँ 28 ईयर्स। और पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्सेज या कोई दूसरे कोर्सेज जहाँ पे क्वालिफाइंग एग्ज़ाम ग्रेजुएशन होता है या फिर उससे दो साल का होता है, ठीक है, वहाँ पर आपके 29 इयर्स। और पोस्ट पीजी डिप्लोमा कोर्सेज जो पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद डिप्लोमा कोर्सेज होते हैं उनकी है 29 इयर्स। तो आपको ज़रूर सब कोर्सेज का आंसर मिल चुका होगा। इसमें नाइन्थ और सिक्स की नहीं देर की उनमें आपकी अलग होती है, तो आपको सभी का जवाब मिल गया होगा। तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, और भी मैं बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देता रहता हूँ, सभी इंपॉर्टेंट जो आपको ज़रूरत हो सकती है और जो ज़रूरत पड़ती है, मतलब ऐसी वीडियोस डालता हूँ, आप हर बच्चे को ज़रूरत पड़ेगी उस देखने की, तो इसलिए आपको फ़ायदा ही होगा चैनल सब्सक्राइब करके। अगर आप चैनल पर बने रहेंगे तो अप टू डेट रहेंगे। वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए thank you.